जियां दोस्तों दाव पर लगी भारत और साउथ ऐफरीका की सीरीज के लिए आज भारतीय टीम साउथ ऐफरीका के खिलाफ मैदान पर उतर चुकिया और क्या है दूसरे टीटवन टीम मुकाबले की पूरी लाइव अपडेट और क्या उतरी है प्लेंग लैवन टीम मैदान पर वो सब तो आपको यहां पर हम बताएंगे लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और साउथ ऐफरीका की टीम में से कौन सी टीम इस दूसरे टीटवन टी मुकाबले को जीतेगी आप अपनी कीमती राए हमें नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा और अगर आप भी भारत और साउथ ऐफरीका के बीच रूमांचक मैच देखने के लिए उसा ही तो अभी इस वीडियो को भी जरूर लाइक कीजेगा तो चलिए अब आपका जाता समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो को यहां दोस्तों जैसे कि आप सभी को पताई कि भारत और साउथ ऐफरीका के बीच गमासान सीरीज खेली जा रही है और ऐसे में दोस्तों पांच मैचो की टीटूंटी सीरीज का पहला मुकाबला साउथ ऐफरीका की टीम ने भारत की टीम के खिलाफ जीता था और इस लकों का सोर भी अब जोर पकड़ चुका है और मुकाबला जोडार अब रहने वाला है दोस्तों अब जोडार मुकाबले को देखने की दिल्चस्पी तो हर किसी में होती है और सवाल यह है कि आप सभी इस दूसरे टीटूंटे मुकाबले को आप इस्टार SPORTS NETWORKS के चैन में तो दोस्तों ये मुकाबला कटक के बारबती स्टेडियम में खेला जाए जहां 1958 में बने इस स्टेडियम में 45,000 दर्शकों की बैठने की सुविदा है और 12,000 टिकटों को allowed किया गया है इस मुकाबले को देखने के लिए हाला कि दूस्तों आस तक यहां पर सिर्फ 2 T20 मुकाबले खेले गया है एक बार पहले बल्लेवाजी करने वाली टीम तो वहीं एक बार पहले गेंदवाजी करने वाली टीम ने इस स्टेडियम पर जीत दर्श किया है तो ऐसे मे मुकाबले में जो साउथ ऐफरिका और भारत की टीम उत्रेगी आईए पहले हम आपको वो बताते हैं तो दोस्तो जैसे कि आप सभी यहां पर साउथ ऐफरिका की टीम देख पारे होगे साउथ ऐफरिका की तरफ से जो आप सभी को खिलाडी बीच मैदान पर खेलते होए नज शान किशन शामिल होते हुए दिखाई देंगे और उनका साथ निबाइंगे रुतुराज का एकवार्ड तो ही स्रेश एयर को मौका दिया जाएगा रिशप पंत आप सभी को खेलते हुए नजर आने वाले हैं तो ऐसे में दोस्तो इस रोमांचक मुकाबले का इंतजार हर को बेसबरी से और आप सभी इस मुकाबले का लाइफ प्रसारड पर जिसे अपनी टेलीविजन पर देख सकोगे बाकि अब आप सभी की क्या राए है इस मैच के बारे में और आपके अनुसार कॉनसी टीम इस मुकाबले को जीतेगी आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताईएगा